आज सुबह अपना बोरिया बिस्तरा बंद करके अपने दो सब्सक्राइबर्स के साथ छोटा सा ब्रेकफास्ट शेयर करने के बाद मैं निकल जाता हूँ दीमापुर से कोहिमा। मैं ना एक एक महीना हर एक इंडियन स्टेट में बिताना चाहता हूँ ताकि उस जगह को बेहतर समझ पाऊँ। अब कल रात की ही बात ले लो, जब घूमता फिरता मैं पहुंच जाता हूँ दीमापुर की नाइट मार्केट देखने, और भाई ओ भाई उस जगह का क्या वाइब होता है।
Swedish 16 60.
Games, Gamble और बहुत सारा खाना। थाईलैंड तो मैं कभी नहीं गया, पर ये नाइट मार्केट उसका ही कोई छोटा सा वर्जन लगता है, जहां 50 रुपए हारने के बाद मैं चुपचाप खिसक जाता हूँ। बाय the way देखो, बातों बातों में मैं पहुंच गया हूँ नागालैंड के मेरे फेवरेट होम स्टे में,
Hello Ronak, welcome in our Dawn Homestay.
जहां मेरी मुलाकात होती है नागा भाई एंड क्रू से, जो कि हैदराबाद से गाड़ी ड्राइव करके यहाँ तक आए हैं। अब क्या करें, फेमस हॉर्नबिल फेस्टिवल का क्रेज ही ऐसा है जो कि स्टार्ट होगा कल से। तो मिलते हैं कल।
दोस्तों स्टोरी टेलिंग एक आर्ट है एंड इसे एक आर्टिस्ट ही कर सकता है। अब कई दिनों से काफ़ी सारे लोग मैसेज कर रहे थे कि भाई स्टोरी टेलिंग किस तरीके से एक शॉर्ट्स वीडियो में किया जाता है, वो हम लोग किस तरीके से बना सकते हैं, किस तरीके से शूट कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, उसके ऊपर एक वीडियो बनाओ। तो उससे पहले मैं बता दूं कि स्टोरी टेलिंग के बारे में आपको समझना है, then आप लोग उस तरीके की वीडियो बना सकते हो। बट अब कई सारे लोग समझते हैं कि सिर्फ ब्लॉग में स्टोरी टेलिंग होता है। देखो आप मूवी देखते हो, आप टेक बर्नर की वीडियोस देखते हो एंड काफी सारे क्रिएटर, चाहे वो टेक की वीडियो बनाते हो, चाहे वो फोटोग्राफी कॉन्टेंट बनाते हो या फिर ब्लॉगिंग करते हो, हर चीज में एक स्टोरी टेलिंग है। अब डिपेंड ये करता है कि कौन सा लोग किस तरीके से उसको नैरेट करता है एंड आपको अच्छा लगता है। अब जैसे मंकी मैजिक को देख लो, वो अपनी स्टोरी को इस तरीके से नैरेट करते हैं जो आपको अच्छा लगता है। लेकिन बहुत सारे लोग स्टोरी टेलिंग को एक कमेंट्री के तरह करते हैं एंड काफ़ी सारे लोग उसको सोचते हैं कि ये एक स्टोरी टेलिंग है। देखो कमेंट्री एंड स्टोरी टेलिंग में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। तो आप अपनी स्टोरी को किस तरीके से नैरेट करते हो ये आप पे डिपेंड करता है। आप कई बार एग्जाम्पल के तौर पर मैं ये बता दूं कि बहुत सारी मूवी अच्छी रहती है, लेकिन वो मूवी इसलिए नहीं चलती क्योंकि लोगों को नहीं समझ में आता है, यानी कि उसका स्टोरी अच्छा नहीं, उसको अच्छे तरीके से नैरेट नहीं किया गया मूवी में, इसलिए लोगों को अच्छा नहीं लगता है। तो जो कई बार क्या होता है कि मूवी ख़राब भी रहती है बट उसको स्टोरी में अच्छे तरीके से दिखाया जाता है एंड लोगों को समझ में आता है, इसलिए वो मूवी चल जाती है। तो इसी तरीके से आप अपने वीडियो में किस तरीके से स्टोरी टेलिंग करोगे ताकि लोगों को समझ में भी आए, लोगों को अच्छा भी लगे एंड लोगों को डिफरेंट भी लगे। अभी क्या है ना कि शॉर्ट्स पे बहुत ज़्यादा स्टोरी टेलिंग ब्लॉग चलने लगा है, इवन रील्स पे भी बहुत ज़्यादा चलने लगा है। पहले लोग नॉर्मली बीट के साथ सिंग करके मिनी ब्लॉग बना रहे थे, लेकिन अब अपने मिनी ब्लॉग में लोग VOICEOVER करते हैं, वो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। मैंने भी 2-3 वीडियो बनाए थे एंड लोगों को बहुत अच्छा लगे थे, उस पर रिस्पॉन्स भी अच्छा लगा था। तो स्टोरी टेलिंग के बारे में हम लोग सबसे पहले समझते हैं। अब सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि स्टोरी टेलिंग है क्या। तो इसको अगर हम लोग विकीपीडिया के हिसाब से देखें तो ये बोलता है कि story telling is the social and culture activity of वगैरह वगैरह। देखो स्टोरी टेलिंग मेरे कहने का मतलब सिंपल सा बात समझ लो कि आपके ज़िंदगी में कोई भी छोटा सा एक घटना हो रहा है, कोई भी एक एक्सीडेंट हो रहा है, उसको आप अपने दोस्तों के साथ अगर शेयर करते हो तो किस तरीके से शेयर करते हो ताकि आपका बात वो अपने ग्रुप में वो अट्रैक्ट होते हैं, आपके बात को इंटरेस्ट लेते हैं उस बात को सुनने में, वो एक स्टोरी टेलिंग आर्ट है। कई बार एक ग्रुप में ऐसा लड़का होता है कि हमेशा कोई ना कोई कहानी सुनाता है एंड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है, वो भी एक आर्ट है। एंड कई बार ये भी होता है कि भाई बहुत सारे लोग बताते हैं अपनी घटना को, लेकिन वो बहुत ज़्यादा नॉर्मल लगता है, भले वो कहानी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो। तो ये एक आर्ट है, उसको आप किस तरीके से नैरेट कर वो आपको खुद समझना होगा। अपने स्टोरी में एक क्वेश्चन मार्क देना होगा स्टार्टिंग में, ताकि आपकी कहानी को लोग एंड तक देखें। स्टार्टिंग में ही एक ऐसा क्वेश्चन मार्क दे दो ताकि आपका कहानी लोग एंड तक देखते हैं। जैसे जाकिर खान के बारे में, ये एक बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं जिनकी आप शो देखते हो, बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से अपने स्टोरी को बताते हैं एंड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है। जैसे आप देख लो एनीथिंग को, या फिर देख लो आप मंकी मैजिक को, ये अपने शॉर्ट्स में, जबकि मंकी मैजिक अपने 7 साल से यूट्यूब कर रहा था, बट अपने शॉर्ट्स में इस तरीके से अपना स्टोरी बताने लगे, लोगों को इंटरेस्टिंग लगने लगा एंड उनकी वीडियोस वायरल जाने लगे। तो आपको थोड़ा सा अपने स्टोरी में कुछ क्वेश्चन मार्क देना होगा। कुछ अगर आप पहले से ही नॉर्मल कहानी बताने लगोगे ना तो लोग उस कहानी को नहीं सुनना चाहते हैं। अब एग्जाम्पल के तौर पर ये आपको दो मैं रील्स दिखाता हूँ एंड दोनों में आप लोग बताओ कि आपको कौन सा बेहतर लगा।
किसने कह दिया कि शादी में हाफ चड्डी पे नहीं आ सकते?
तो ये रही पूरी शादी और वो रहा हाफ चड्डी।
आजकल छोटी उम्र के बच्चे भी कितना गहरा सोचने लग गए हैं। ये बात मैं सोच ही रहा था, तभी देखता हूँ कि अरे साला ये तो कमाल कर डाला। एक तो इतने महंगे कैमरास लेके जाओ फोटो खींचने, और ऊपर से लोग कहते हैं कि भैया कैमरा में अच्छा नहीं आता, ये लो हमारा Phone है ब्यूटी प्लस में ले। मैंने कहा था कैमरा से एक फोटो ले ले भाई, इंस्टाग्राम पे पोस्ट करनी है, तो इसकी गर्दन अकड़ रही थी। और अब देखो यहाँ ऐसे दोस्तों को कौन सी गाली सूट करती है कमेंट में बताना। छोटे बच्चों को उल्लू बना के खाने की लाइन में घुसने की सोची मैंने,
एक मिनट, एक मिनट, उधर जाने तो लाइन में नहीं लग रहा है, उधर जाना है हमको, दूर जाना है। बच्चे जाने भी नहीं दे रहे।
पर मेरी दाल नहीं।
Hi, you might be seeing me for the first time, so let me introduce myself. My name is Vismay and I live in Gujarat, Ahmedabad. Making art has always been escape for me. बाद में वो फ़र्क नहीं पड़ता चाहे it's drawing या फिर making videos. I was always creating something, and last year on December I got my first camera, and since then I'm making videos and documenting stuff. I have never felt this much alive and passionate about this craft.
आपको दो एग्जाम्पल दिखाएं, एक मंकी मैजिक का एंड अभिषेक का, दोनों ही बहुत बेहतरीन है, बट मुझे फर्स्ट वाला जो मंकी मैजिक का था ना वो ज़्यादा बेटर लगा, उसमें एक स्टोरी दिख रही है। बट अभिषेक का भी वीडियो ख़राब नहीं था, उनके वीडियो में आप लोगों को कॉमेडी देखने को मिल रही थी, बट वो थोड़ा सा कमेंट्री टाइप का लग रहा था, उनके शॉर्ट्स उतने ज़्यादा मुझे अच्छे नहीं लग रहे थे। तो ये डिफरेंस होता है स्टोरी टेलिंग में। बट आप अपने वीडियो में अगर स्टोरी टेलिंग नहीं जानते हो तो आप कमेंट्री भी कर सकते हो, कॉमेडी ऐड कर सकते हो, तो आपकी वीडियो बेहतर लगेगी। कुछ और टिप्स है जो मैं एडिशनल आप लोग को बता रहा हूँ जिससे आपकी वीडियो और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बन जाएगी। देखो स्टोरी तो आपने ऐड कर दिया, बट कई सारे लोगों को मैंने देखा है नॉर्मली स्टोरी रहता है, नॉर्मल म्यूजिक रहता है। देखो म्यूजिक पे थोड़ा सा काम करो, आप अगर म्यूजिक को अच्छे सेलेक्ट करते हो तो आपकी स्टोरी, आपकी जो वीडियो है और निखर के आएगी। एंड कुछ साउंड इफेक्ट, जैसे देख सकते हो मंकी मैजिक के वीडियो में इस तरीके का साउंड इफेक्ट आप लोग सुनने को मिलता होगा। तो इस तरीके का साउंड इफेक्ट जो भी है मेरे Telegram चैनल पे मिल जाएगा। अब आप अपने वीडियो में क्या क्या ऐड कर सकते हो, जैसे कि ये फ्लेयर, ये जो आपको लाइट फ्लेयर है ये ऐड करो। उसके बाद जो आप बोलते हो ना उसका टेक्स्ट फॉन्ट जो भी है वो ऐड करो हाईलाइट में, तो और ज़्यादा अच्छी लगेगी। उसके बाद आप एक और चीज़ ऐड कर सकते हो, टाइमर, जो नीचे से आप लोगों को स्लाइड करते हुए दिखेगी। उससे क्या होगा कि लोगों को लगेगा भाई इतना छोटा वीडियो है इसको पूरा देख लेते हैं। तो ये सारी चीज़ ऐड कर सकते हो। अभी आप लोगों ने इंस्टाग्राम रील्स पे देखा होगा कि काफ़ी सारे लोग इस चीज़ को ऐड करते हैं, जैसे टेक्स्ट हो गया, आपको टाइमर देखने को मिल जाएगा, लाइट फ्लेयर देखने को मिल जाएगा, एंड सब चीज़ के साथ sound effect, even zoom in zoom out, ये सारी चीज़ें ऐड कर दोगे तो आपकी वीडियो अच्छी बनेगी, आपका स्टोरी निखर के आएगा एंड आपका वीडियो बहुत बेहतरीन लगेगा। तो अगर आप लोग एक मिनी ब्लॉग बनाते हो इस तरीके का तो मुझे इंस्टाग्राम पे टैग करना बिल्कुल भी मत भूलना। इसको एडिट करने के लिए सबसे बेस्ट है कि फ़ोन में अगर आप डेली मिनी ब्लॉग उस तरीके का डालते हो तो आप फ़ोन का यूज़ करो, VN application का यूज़ कर सकते हो एंड बहुत बेहतरीन आपकी एडिटिंग हो जाएगी। अगर आपको इसके एडिटिंग पे ट्यूटोरियल चाहिए तो आप लोग मुझे एक बार कमेंट कर देना, मैं उसके ऊपर भी एक वीडियो, स्पेसिफिक वीडियो ला दूंगा ताकि आप उसका बेहतरीन एक डिटेल वीडियो एडिटिंग सीख सको। सो देखो मैंने भी एक स्टोरी टेलिंग वीडियो बनाई है, फर्स्ट कह सकते हो my first shorts है वो, तो वो आप लोग देखो एक बार एंड बताओ कैसा लगा।
हाय, ये हूँ मैं और ये है मेरा काम। जब मैं 12th में था तब मैंने फ़ोटोग्राफी स्टार्ट करी थी। उस टाइम तो कूल बनने के लिए स्टार्ट कर दिया था, बट लोगों ने जब मेरे काम को तारीफ़ करना स्टार्ट किया तो भाई काम करने में मज़ा आने लगा। फिर इसी को मैंने पैशन बना लिया। फिर क्या था, 12th तो कंप्लीट हो ही चुका था, साथ में घर वालों ने एक नया फ़ोन दिलवा दिया और उसी फ़ोन से मैंने अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया एंड अभी तक उस चैनल पे मैंने 28,000 सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लिए हैं। अब ये कहानी भी जारी है, ये सिलसिला भी जारी है इसका।
सो उम्मीद करते हैं कि आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि इस चैनल पे इस तरह के कंटेंट रेगुलर आते रहते हैं। अगर आप लोग ये सब सीखना है तो फटाफट सब्सक्राइब कर दो। एंड अगर आप लोग इस तरह के रील्स, इस तरह के शॉर्ट्स बनाते हो तो मुझे टैग करना, मेंशन करना मत भूलना, ताकि मैं भी तो देख सकूं कि आप लोग किस तरीके का बनाए हो। एंड ये बॉम्ब कंसेप्ट कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।